हेलो प्रिय दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Ashish Chikna में। तो दोस्तों बात करते हैं एयरफोर्स की जो तीसरी शिफ्ट दोस्तों आज की डेट में आई हुई थी चार नवंबर की, दोस्तों वो होने के लिए जा रही है। तो दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, सेंटर ऑफ मास के बेस पे क्वेश्चन आया हुआ था। सेंटर ऑफ मास डिपेंड किस पे करता है? तो हमेशा शेप के ऊपर करता है। जैसे बात करते हैं सफेरिकल बॉडी का अलग होता है, जैसे इस केस में बात आती है सफेरिकल बॉडी का सेंटर ऑफ मास ये होता है। जैसे बात आ जाए आपके पास एल शेप में दोस्तों ये बात आ जाए, या फिर दोस्तों किसी भी डायग्राम आ जाए, तो दोस्तों इसमें दिया हुआ था सेंटर ऑफ मास किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो आपने करना था शेप के ऊपर। फिर सेकंड क्वेश्चन दोस्तों दिया हुआ था यंग मॉडुलस के बीच में दोस्तों और आपके पास पॉइजन रेशियो के बीच में क्या रिलेशन रहता है, दोस्तों ये रिलेशन आपके पास रहता है। फिर बात करते हैं उससे आगे म्यू क्या दोस्तों क्या पूछ रखा था, यहाँ से डायमेंशन फार्मूला पूछ रखा था। तो दोस्तों ये फार्मूला आपको पता है नॉर्मल रिएक्शन के बराबर होता है, यहाँ से म्यू कांस्टेंट क्वांटिटी लग गई और दोस्तों म्यू आपके पास एफ बाई आर. तो दोस्तों इस केस में डायमेंशन फार्मूला इसका होता नहीं, यूनिट भी उसकी नहीं होती। फिर थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपका दिया हुआ था ए और यू की वैल्यू दी हुई थी, एस और टी के बीच में आपको रिलेशन निकालनी। तो दोस्तों आपको पता है सेकंड तो आपके पास मोशन की इक्वेशन होती है S is equal to U T plus half of A T का स्क्वायर होती है, S direct proportional T by square. दोस्तों यहाँ से आपके सामने S is directly proportional T का स्क्वायर दोस्तों हो गया। फिर बात करते हैं कार्नोट बेस पे, कार्नोट जो इंजन है उसके बेस पे क्वेश्चन आया हुआ था। टी वन की वैल्यू आपको दोस्तों दे रखी है, एफिशिएंसी दे रखी है, टी टू आप निकालना ही है, आप जानते हैं कार्नोट इंजन से वैल्यू हमने पुटअप की, टी टू टी वन आपके पास आ गया। तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई की टू टू की वैल्यू आ चुकी है। तो दोस्तों ये आपके सामने चार क्वेश्चन आपके पास हो गए हैं। अब बात करते हैं उससे आगे नोट गेट का दोस्तों वर्क क्या होता है, सारा का सारा काम दोस्तों हमने बता चुके हैं, नोट गेट एंड गेट। दोस्तों गेट क्या आप ये खुद कर लें। फिर बात आती है दोस्तों इससे अगला क्वेश्चन, उसमें क्यू वन क्यू टू के बीच आपके पास एयर में 25 न्यूटन है, ऑयल के अंदर दोस्तों 5 एन है। के डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू आपको निकालनी है, एफ एम होता है बाई के दोस्तों आपके सामने दोस्तों निकालनी है। तो दोस्तों आपके सामने क्या निकालेंगे यहाँ पे, जैसे बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एयर बाई ऑयल। तो दोस्तों एयर बाई ऑयल की बात होती है दोस्तों यहाँ पे आपके सामने क्या हो जाएगा, एयर में आपका 25 है, इसमें 5 आ जाएगा, ऐसे निकालना है। फिर बात करते हैं उससे आगे सेवन्थ नंबर पे। सेवन्थ नंबर पे आपका क्या दे रखा है, कोई अर्थ है, अर्थ के सरफेस के ऊपर फोर्स की वैल्यू दे रखी है, अर्थ का जो आपके सामने आर दे रखा है वो क्या दे रखा है, आधा दे रखा है। इसका वेट पूछा गया है तो दोस्तों वेट क्या होता है, thirty two, thirty two newton होता है। दोस्तों सिंपल आपको ये मैंने बता भी चुका हूँ इसको।
फिर बात आती है टाउ के बीच में, और दोस्तों यहाँ से ये फॉर्मूला है, यहाँ से ए का डायमेंशन फार्मूला पूछा था तो ए का कोई भी यूनिट होती नहीं। तो दोस्तों ये आपके सामने थर्ड जो आया हुआ है तो एयरफोर्स का आज की डेट में वो हमने दोस्तों बता दिया है। तो दोस्तों बात करते हैं, हम दोबारा रिपीट करते हैं, डायमेंशन फार्मूले नहीं छोड़ने आपने अगली जो शिफ्ट के लिए, यूनिट नहीं छोड़नी आपने, कार्नोट इंजन के बेस पे क्वेश्चन आएगा हमेशा, एफिशिएंसी पूछ लो तो दोस्तों आपके सामने इसके बेस पे क्वेश्चन आपका मिलेगा हंड्रेड वन परसेंट। रोटेशनल के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा, और आपका जो बात आती है डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा, गेट के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा, और आपके सामने जो ग्रेविटेशन फोर्स है उसके ऊपर दोस्तों क्वेश्चन मिलेगा जरूर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों जैसे पार्ट आते जाएंगे आपको दोस्तों हम बताते जाएंगे। ये थी थर्ड नंबर शिफ्ट। दोस्तों आज के लिए आपके लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।